ये विदेशी फ्रेंड हीरो बन ने आये थे मुंबई अब गलियों में बेच रहे पान और सब्जिया पांच अगस्त को फ्रेंडिशिप डे है इस मौके पर हम आपको मूल रूप से स्वीडिन के रहने वाले दो ऐसे बेस्ट प्रेंड्स की कहानी बताने जा रहे हैं जो मुंबई में हीरो बन ने आये थे लेकिन आज कल मुंबई की गलियों में कभी सबजी कभी पान और कभी पॉपकॉन बेचते नजर आते हैं हम बात कर रहे हैं स्वीडिन के रहने वाले जोहान और हेंपस के बारे में बोलेवुड में भले ही इन्हें इंट्री न मिली हो लेकिन सोशल मीडिया के स्टार जरूर बन गए है जान ये कौन है ये और क्यों कर रहे ऐसा काम जोहान और हैंपस स्वीडिश एक्टर्स हैं जो कुछ साल पहले बॉलेवुड में अपना लख आज माने मायान गरी मुंबई में आये थे वे अब तक कई छोटी बड़ी फिल्म और हैड में काम कर चुके हैं इन दिनों उनके प्रैंक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी पसंद कीड़ा रहे हैं जिसमें वे पान चाय तो कभी सबजी बेचते नदर आ रहे हैं इन वीडियो के जरियें वे महंगाई और मुंबई में टिकने के लिए किस तरह संगर्श करना पड़ता है इसके तरीके बताते हैं जोहान और हैंपस के मताबिक स्टिगलिंग एकर्ज को कमाई करने के लिए पान बेचने से लेकर टैक्सी तक चलानी पड़ती है बिजनेस मैनेजमेंट ग्राजुएट हैं दोनों बता दें कि दोनों ही बिजनेस मैनेजमेंट ग्राजुएट हैं एक इंटर्व्यू में दोनों बताते हैं कि हमें शुरुआत से ही एक टिंकर शौक था इसके आलावा हमें इंडियन मूविक के गाने लव स्टोरी और ड्रामा फिल्में काफी पसंद थी हमने जब अपने माता पिता को बताया कि हम मुंबई में जाकर फिल्मों में किसमत आज माना चाहते हैं तो पहले उन्हें ये मजाक लगा लेकिन हमने तैकर लिया था और हम इंडिया आ गए ये शहर हमारे लिए जान थे इसलिए हम एक होस्टल में रहे जहां हमें एक आदमी मिला जिसके बलेवुड में अच्छे कॉन्टाक्ट्स थे उसके जरिये हम लोगों से मिले और आडिशन देने शुरू किये इन स्टार्स के साथ किया काम जोहान ईशा गुपता के साथ रुस्तम फिल्म में और हम पसरतेश देश मुख के साथ बैजो मूवी में काम कर चुके हैं इसके अलावा ये दोनों से फली खान की आने वाली फिल्म रंगून में बद और बिटिश अफसर देखेंगे पिछले दिनों इन्होंने अपने फेस्बुक पेज में बारह से खेन का वीडियो अपलोड किया जो काफी वायल हुआ था इस वीडियो में मुंबई के आटो वालों के मनमा फिक पैसे लेने की आदट को दिखाया है जिसे डेर लाग से ज्यादा लोग देख चुके हैं हिंदी के चलते नहीं आई दिकत दोनों स्वीडिश एक्टर के मुताबिक आउडिशन देते वक्त उन्हें भाशा की इतनी दिकत नहीं आती थी दोनों ने धीरे धीरे हिंदी भी सीख ली काफी रिजेक्शन के बाद आखिरकार हमारा सेलेक्शन हो गया रंगून में हमारा छोटा सा रोल है लेकिन हम इसे काफी एंजॉय कर रहे हैं हैंपस ने ढीट पतंगे मूवी में एक रशन हिपी का रोल प्ले किया है वहीं फिल्मों के अलावा जोहान ने वाक्स वैगन के आड में एक जर्मन इंजीनियर का किरदार निभाया है ऐसे आया वीडियो का आइडिया दोनों कहते हैं कि बॉलिवुड में काम करने के लिए काफी मेहनत कर रहे हैं हमें केवल वही रोल मिलता है जिसमें किसी विदेशी की जरूरत हो क्योंकि भारत में ज्यादा विदेशी एक्टर नहीं है अपने फेस्बुक के वीडियो के बारे में दोनों बताते हैं कि हमें यहां विदेशी मानकर आटो वाले मनमाफित पैसे लेते थे इसी से हमें वीडियो का आईडिया आया था सल्मान अक्षे और शाहरोक के फैन हैं पस बताते हैं कि उनके फेवरेट एक्टर अक्षे कुमार है वहीं जोहान के फेवरेट एक्टर सल्मान है दोनों ही शाहरोक खान की फिल्म डीडी एलजे के फैन है